मुख्यमंतरी डॉक्टर महोन यादव ने जीतु पटवारी के उस बयान पर निशाना साधा है जिसमें उन्होंने कहा था कि बीजेपी के चार सो पार की हवा निकल गई है जीतु पटवारी के बयान पर पलटवार करते हुए मुख्यमंतरी मुहन यादव ने कहा कि कॉंग्रेस में दम नहीं कि वो अपकी बार चार सो पार कह दे यह तो बीजेपी के बबबर शेरों का काम है कॉंग्रेस पहले अपना घर देखे उनके नेता उन्हें छोड़ कर भाग रहे हैं बता दे कि PCC चीफ जीतु पठवारी ने दमों में कहा था कि पहले चरण के चुनाव में बीजेपी के चार सो पार की हवा निकल गई है क्योंकि जब रावन का अंकार ही नहीं चला तो ये तो केवल इंसान है बिल्ली के भाग से चीकानी चूटता है वो घर देख ले तो बहुत है जिस प्रकार का समय चल रहा है कांगरेश के लोगों में दम नीक वो कहजे के चार सो पार ये भाजपा के बबर सेरों का दोशना है कि जनका हमारे साथ है और भारी भाहुमत से नरेन मोदी जी फिर एक बार सरकार बनाने जा रहा है मेरी अपनी ओर से मतदेश में जो मोदी महें महोल बना है 29 की 29 लोगसवा सीट भाजपा जीतने जा रही है और बड़ी संख्या में कांगरेश के नित्रगंट भाजपा में आ करके इस भाजपा की ताकत की राष्टबादी विचार को बढ़ा रहा है खास कर टिकमगड की धरती पर ऐसा लगा है कि कोई घर ऐसा बाकी नहीं है जहां कमल के भूल की बात नहीं हो रही सब के चहरे बता रहा है कि सबने संकल्प कर लिया है आने वाली 26 तारीक को यहां एतियासिक रूप से कमल खिलेगा फिर एक बार विरेंजी मंत्री बनेंगे मानि प्रधान मंत्री फिर विश्व में भारत को नंबर वन का देश बनाने की दिशा में आगे बढ़ेंगे मद्वदेश की जन्ता की ओर से मैं आस्वस्ट करना चाहता हूँ निश्व गुरूप से आप सब भाजपा के साथ दीजिए विकास के मामले में मद्वदेश सरकार कोई गोर का सरबागी ने देखेगी आप देख रहे हैं दखल न्यूर